नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका crazy crypto MINTOO में। अब ये आज दूसरा वीडियो मेरे पहले का दूसरा पार्ट है। अब पहला पार्ट इसका अर्न विद रोहिताश चैनल पर आज ही डाला है दोपहर के टाइम में, वही लगभग मुझे ख्याल से दो बजे के आसपास जो वीडियो पड़ा था, आप वो देखिए। वो वीडियो इसी का पार्ट है, उसको भी देखना जरूरी है और इसको भी देखना जरूरी है, क्योंकि उसमें मैंने वो टोकन्स बताए थे जिनकी अनलॉकिंग होनी है सप्लाई, और वो फरवरी मार्च अप्रैल तक आनी है। कितनी सप्लाई आनी है वो उस वीडियो में क्लियर कट है, तो जिसने नहीं देखा है वो उस वीडियो को जरूर देखिए। अब आपको मैं जो टोकन बता रहा हूं वो है हाई इन्फ्लेशन टोकन, यानी जिनका इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा होना है, यानी कि जो अभी भी इन्फ्लेशन ज़्यादा है और आने वाले वक्त में सप्लाई और ज़्यादा आने वाली है। अब अब इस इन्फ्लेशन से क्या नुकसान है, देखिए अब मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं, अगर आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा। हम यू एस की बात करते हैं, अरे इन्फ्लेशन रेट आने वाला है, इन्फ्लेशन रेट आने वाला है, अब इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाला है, ये सब क्या है? इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, उसको कम करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाया जा रहा है। क्यों? कम करने के लिए। अब इन्फ्लेशन बढ़ता जाएगा तो उसके नुकसान ही है ना। अब आपको शायद वो चीज़ समझ में आ रही होगी, मैं इसीलिए इस टॉपिक को उसके साथ कनेक्ट कर रहा हूं। अब यहां पर एक टॉपिक और कनेक्ट करता हूं बहुत सिंपल भाषा में। baby doge की हम सप्लाई को कम करवाना चाहते हैं। जब सप्लाई का कोई मतलब ही नहीं तो हम कम क्यों करवाना चाहते हैं? क्योंकि उस वीडियो पे कुछ ऐसे कमेंट आए, उन महारथियों को मैं जवाब देना चाह रहा हूं, क्योंकि पता कुछ है नहीं लेकिन कमेंट जरूर करना है, तो ऐसे लोगों को जवाब देना भी बनता है। अर्न विद रोहिताश चैनल पर, पर जो आज मैंने दो बजे वीडियो डाला उस पर इस तरीके के कमेंट आया था, अरे सर अनलॉक सप्लाई हो जाएगी तो क्या फर्क पड़ता है? तो भाई फर्क नहीं पड़ता तो baby doge में सप्लाई आप क्यों बर्न कराना चाहते हो? क्यों चाहते हो कि baby doge में सप्लाई कम हो जाए? क्यों चाहते हो कि बिटगट में सप्लाई कम हो जाए? तो भाई अगर अकल है तो थोड़ा सा लगा के देखो। दूसरा, अमेरिका के जो इन्फ्लेशन रेट आते हैं, हम क्यों बेसब्री से इंतजार करते हैं कि इन्फ्लेशन रेट कम आना चाहिए, कम आना चाहिए। भाई बढ़ता तो बढ़ने दो, जितना सेवन पॉइंट सेवन अभी परसेंट है उसको होने दो पंद्रह बीस परसेंट, क्या फर्क पड़ता है? तो भाई इसलिए या तो थोड़ा सा ज्ञान ले लो या crypto से बाहर हो जाओ, ज़्यादा अच्छा है। खुद को कुछ पता नहीं लेकिन दूसरे का मूड जरूर आप खराब करते हो। थोड़ा सा ज्ञान ले लो, अच्छा रहेगा यार, फायदे फायदे का सौदा है, क्योंकि आगे काम आएगा। आप ही जैसे लोग हैं जो crypto को या तो समझते नहीं और फिर गालियां देते हैं। दूसरा, बर्बाद भी खुद ही होते हैं, कोई दूसरा बर्बाद नहीं होता, ऐसे ही लोग बर्बाद होते हैं जिनको कुछ पता ही नहीं होता लेकिन ज्ञानी बहुत बनते हैं। तो भाई अब आते हैं हम अपने टॉपिक पर कि अब यहां पर इन्फ्लेशन जिनका ज्यादा होगा तो देखिए उनके प्राइस में भी जितना हम चाहते हैं वो बढ़ोतरी नहीं होगी, क्योंकि हम चाहते हैं बर्निंग हो, सप्लाई कम हो, जिससे डिमांड एंड सप्लाई का जो रूल है वो कहीं ना कहीं हमारे फेवर में जाए। भाई जितनी सप्लाई ज़्यादा ज़्यादा होगी उतनी डिमांड कम होगी, रेट नहीं बढ़ेगा। सप्लाई कम हो, डिमांड ज़्यादा हो, आपका रेट बढ़ेगा। अब ऐसे ही टोकन्स मैं आपको बता रहा हूं, लिस्ट बहुत बड़ी है, बाकी मैं ये पूरी की पूरी लिस्ट अपने Twitter और Telegram दोनों पर शेयर कर दूंगा, आप वहां पर जाके पूरी लिस्ट देख लीजिए, क्योंकि बहुत जरूरी है आपको अपने पोर्टफोलियो में कुछ चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए, तभी पोर्टफोलियो बनाना चाहिए। पहला token D Y D X, और ये वाला टोकन मैंने अपने उस वीडियो में भी पहले ही नंबर पर रखा था, जो अपना एक बजे दो बजे मैंने अर्न विद रोहिताश चैनल पर दिया है, उसमें भी ये टॉप पर ही था, इस पर भी ये टॉप पर ही है। इसका इन्फ्लेशन रेट करंट में दो सौ इक्यावन परसेंट चल रहा है। इसी रफ्तार से इसकी सप्लाई अगर बढ़ती रहेगी तो भाई साहब आने वाले बुल रन में इसको कोई बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिलने वाला। आप हम जो उम्मीद करते हैं ना कि बुल रन में करोड़पति बनाएंगे, तो मुझे नहीं लगता कि जितनी इनकी इन्फ्लेशन बढ़ रही है, जितनी इनकी रफ्तार सप्लाई बढ़ रही है, उस हिसाब से ही हमें करोड़पति बनाएंगे। एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं। ये कहो कि ये आपको करोड़पति बना सकते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा डाउट हो जाता है इनके इन्फ्लेशन की वजह से। देखिए, एक आइडियल इन्फ्लेशन आपका अगर मैक्सिमम दस परसेंट तक रहता है तो कहीं तक चलो ठीक रहता है, क्यों, उधर बर्निंग भी उसी रेशियो में कहीं ना कहीं हो जाती है। कई बार और बर्निंग ज़्यादा भी हो जाती है, जैसे दो तीन तरीके से बर्निंग होती है, तो मान लीजिए कहीं उनकी ऑटो बर्निंग भी है, मैनुअल बर्निंग भी है, तो इधर मान लीजिए सप्लाई बढ़ी तो उधर उतनी बर्निंग भी हो गई। लेकिन अब दो सौ इक्यावन परसेंट इसका इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो दो सौ इक्यावन परसेंट भाई अगर सप्लाई कम करनी है तो ये कम से कम तीन सौ परसेंट बर्न करे तब तो आपकी सप्लाई कम होगी। अगर दो सौ इक्यावन परसेंट के हिसाब से इसके इन्फ्लेशन बढ़ रहा है और मान लीजिए इसका दस परसेंट के हिसाब से कम हो रहा है, तो फायदा क्या हुआ? इन्फ्लेशन यानी सप्लाई बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, या तो बाइंग उतनी हो, बाइंग है नहीं मार्केट में बिल्कुल भी, और आगे भी उतनी ज्यादा बाइंग तो नहीं आएगी क्योंकि पहले से ही सबके पेट भरे हुए हैं। जी एम टी एक सौ अट्ठाईस परसेंट है इसका इन्फ्लेशन, एप कॉइन ए पी ई साठ परसेंट, सी आर वी सत्ताईस परसेंट, यूनिस्वैप U N I पच्चीस परसेंट, हैवर तेईस परसेंट, एक्स आर पी तेईस परसेंट, फ्लो इक्कीस परसेंट, नियर प्रोटोकॉल बीस परसेंट, सैंड तेईस परसेंट, एवेक्स बाईस परसेंट, एच एन टी बीस परसेंट, वन इंच बासठ percent, I M X I M X तिहत्तर परसेंट। ये है कुछ वो इन्फ्लेशन रेट जो इनका चल रहा है, और इसी हिसाब से अगर चलता रहा तो देखिए इनमें जो आप प्रॉफिट चाहते हैं वो शायद नहीं मिलेगा। वो देखिए एक आपको दस परसेंट, बीस परसेंट, पचास परसेंट मिलेगा तो उससे क्या होना है। अगर मान लीजिए इन्होंने बुल रन पे मान लीजिए आज दो हज़ार चौबीस में अगर आपको पचास परसेंट या साठ परसेंट दिया तो क्या दिया? हम वहां पर ज्यादा की उम्मीद लगा के बैठे कि हमें ज्यादा मिले, लेकिन भाई साहब ज्यादा तो देखिए उसी टोकन से आपको मिलेगा जिसकी सप्लाई अच्छी खासी कम हो, ना कि बढ़े। इनकी सप्लाई बढ़ेगी और ये इतने ही टोकन नहीं है। आपको अगर पूरी लिस्ट देखनी है तो Twitter या Telegram पर मेरा चले जाइए, वहां पर आपको ये लिस्ट अवेलेबल है, पूरी की पूरी लिस्ट आप देख सकते हैं। और भाई ज्ञानी लोग हो, फिर लोगों पहले थोड़ा सा यार सीख लो, उसके बाद कमेंट करो, अच्छा लगेगा। आप बेतुके कमेंट करते हो फिर वो कहते हैं बड़ा मूड खराब होता है कि यार पहले या तो पता कर लो कहीं से, उसके बाद कमेंट करो। तो ये है कि भाई सीधी सी बात है, हम ये चाहते हैं कि किसी भी टोकन की सप्लाई कम हो कम हो उसके बाद ही उसका प्राइस बढ़ेगा। और सप्लाई दो ही तरीके से कम हो सकती है, या तो मोटी बाइंग हो जाए, वेल्स आके बहुत अच्छा खासा बाइंग करने, दूसरा तरीका वो है कि एक बहुत बड़ी संख्या में बर्निंग हो जाए। यही दो तरीके होते हैं सप्लाई को कम करने के। और उसमें इन्फ्लेशन कम से कम होना चाहिए। इन्फ्लेशन मैंने कहा ना मैक्सिमम दस परसेंट तक तो सफिशिएंट है, ठीक है भाई दस का बारह हो जाए चलो वो भी चलता है, दो चार ऊपर नीचे चलता है। लेकिन अब ये कहो कि यार दो सौ इक्यावन परसेंट एक सौ अट्ठाईस परसेंट इन्फ्लेशन है, तो भाई देखिए वो कहीं ना कहीं टोकन के लिए खतरनाक है। भाई देखिए जो डेवलपर हैं उनके लिए फायदे का सौदा हो सकता है, लेकिन ये कहो कि इन्वेस्टर के लिए कहीं कोई भी इसमें फायदे का सौदा है वो नहीं है। तो आप वो कहते हैं छोटे छोटे झटके जो आते रहते हैं उनमें प्रॉफिट आप ले सकते हैं, लेकिन आप ये कहो कि ये बहुत ज़्यादा आपको अच्छा रिटर्न देंगे जो हम उम्मीद लगाते हैं crypto करेंसीज करेगा हमें ये करोड़पति बनाएंगे, भाई देखिए वो थोड़ा सा संभव नहीं है। वो इनमें जो है थोड़ा, मैं तो यही कहूँगा कि देखिए जिन्होंने बाय कर लिया है पहले वो तो कोई बात नहीं, वो तो देखिए हो गया तो हो गया, जो चीज़ होनी थी हो चुकी है। लेकिन अब जो बाय करना चाहते हैं तो आप कम से कम ऐसी कुछ बारीकी जो है ना उनको ध्यान रखिए कि आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप ऐसी बारीकी जो चीज़ें हैं उनका ध्यान रखिए। अब यहाँ पर मैंने आपको आज दो वीडियो दिए, एक अर्न विद रोहितास पर दिया जहां पर किसकी सप्लाई कितनी अनलॉक होके कब तक आ जाएगी, अब वो भी मार्केट में आएगी। दूसरा इनका इन्फ्लेशन और भी बढ़ रहा है तो ये भी देखिए। तो ये क्या है, कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। तो कोई भी बाय करने से पहले आप टोकन की पूरी हिस्ट्री खंगालिए कि इसमें आखिर है क्या। तभी तो कहते हैं कि फंडामेंटल आप चेक कीजिए। टेक्निकल गया भाड़ में, टेक्निकल तो वो है कि आपको खरीदना बेचना कितना ऊपर नीचे हो रहा है वो है, लेकिन खरीदने से पहले उसमें क्या चल रहा है वो जरूर चेक कीजिए कि आखिर इसमें पीछे क्या क्या हो चुका है और क्या होने वाला है। वो उनके व्हाइट पेपर पे या फंडामेंटल में कहीं ना कहीं आपको वो चीज़ें जरूर मिल जाएंगी। तो भाई ये कुछ दो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और दोनों ही देखिए, तभी आपको कुछ चीज़ें समझ में आएंगी। तो ये थे कुछ टोकन, और बाकी पूरी लिस्ट आप जो है Twitter और Telegram पर अवेलेबल है मेरे, वहां पर ज्वाइन कर लीजिए और देख लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए। देखिए सब्सक्राइब आप उस पर भी नहीं कर रहे, थोड़ा कीजिए अर्न विद रोहितास चैनल पर भी और इस पर भी, ठीक है। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। आगे फिर मिलते हैं, नमस्कार।